नमस्कार दोस्तों, welcome back to the BullRun Stocks. बात करने वाले हैं आज vaibhav global limited के ऊपर। इस कंपनी में मेरा इन्वेस्टमेंट है, हमने तीन सौ रुपये पे इस स्टॉक को लिया था, फिर हमने कहाँ बेचा आपको पता होगा, नहीं पता तो पुराने वीडियोस को आप देख सकते हो। कंप्लीट डिस्कशन आज इस वीडियो में करने वाले हैं कि आज की डेट में क्या हो सकता है। मार्च के रिजल्ट कल आउट हुए हैं, आज क्या व्यू बन रहा है हमारा, मैं क्या कर रहा हूँ इस स्टॉक में, और सारा डिस्कशन बाकी सारा करने वाले हैं आज की डेट में क्या किया जा सकता है उसके ऊपर। तो this is the monthly chart जिसमें दिखता है कि स्टॉक अपने हाई से 75% करेक्ट हुआ। रिमाइंड कराना चाहूंगा आप लोगों को कि हमने क्या किया था, तीन सौ रुपए के आसपास हमने बाय किया था, आपको मालूम है। और उसके बाद में स्टॉक जब साढ़े चार सौ के आसपास गया, यहाँ पर वो फोर सेवेंटी के आसपास गया था, हमने साढ़े चार सौ के आसपास 50% क्वांटिटी बेच दी थी, 50% क्वांटिटी को सेल कर दिया साढ़े चार सौ पे। हमने 100% क्वांटिटी कहाँ खरीदी थी, लगभग 300 के आसपास, उसमें से हमने 50% यहाँ बेची। तो अब बची हुई 50% क्वांटिटी जो है उसका क्या किया जाए, लेकिन उससे पहले ये सोचिए बची हुई 50% क्वांटिटी की कॉस्ट कितनी हो गई, वन फिफ्टी रुपीज़। क्यों? क्योंकि वन फिफ्टी रुपीज़ का हम ऑलरेडी यहाँ पे प्रॉफिट ले चुके, तो रिमेनिंग क्वांटिटी की कॉस्ट सिर्फ वन फिफ्टी रुपीज़ रही है। मेरे लिए वन फिफ्टी आना ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, उससे पहले इसे 300 के नीचे भी आना होगा, तब रिव्यू भी किया जा सकता है। लेकिन आज की डेट में क्या सिचुएशन है उसे देखना बहुत जरूरी बनता है। देखते हैं आज की डेट में क्या निकल के आता है। सबसे पहले इस कंपनी के जरा मार्च क्वार्टर के रिजल्ट के ऊपर भी चर्चा हो जाए। तो अगर मार्च क्वार्टर के रिजल्ट देखा जाए तो कंपनी ने 789 करोड़ की जो सेल्स है वो करी है, सेल्स काफी अच्छी करी है, लेकिन अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट देखेंगे तो प्रॉफिट बहुत कम है, 21 करोड़। ये अगर पिछले साल मार्च से देखा जाए तो वहां पे सेल्स कम थी, फिर भी प्रॉफिट 23 करोड़ रुपए के लगभग थे, तो वो उससे भी कम आए हैं। मार्जिन के ऊपर क्लियर प्रेशर यहाँ पे नजर आ रहा है। कंपनी करती क्या है अगर आप लोगों को पता नहीं है बता दूं, लाइफस्टाइल प्रोडक्ट बनाती है, आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह है, उनके अंदर कंपनी का बिजनेस है, और वहां से रिवेन्यू जो कंपनी लाती है वो सारी की सारी यूएस और यूके से लाती है, मोस्टली रिवेन्यू इसकी यूएस और यूके से आती है। और वहां पर इसके सेल्स अच्छी होने के बावजूद भी मार्जिन पे प्रेशर है, और ये प्रेशर इतना ज्यादा है कि इस कंपनी के प्रॉफिट्स उतने अच्छे नहीं नजर आ रहे हैं आज की डेट में। आज से साल डेढ़ साल पहले जब 300 पे एंट्री ली थी तब लग रहा था कि आने वाले 2-3 साल में ग्रोथ करेगी कंपनी, बट अभी तक एक साल डेढ़ साल हो चुका है, हमें तो 50% रिटर्न मिला है वो ठीक है, लेकिन बिजनेस में ग्रोथ है ना वो उतनी नजर नहीं आई है। अगर ईयरली पी एंड एल को देखा जाए तो ईयरली पी एंड एल भी देखिए आप, 2021 और 22 में कंपनी के प्रॉफिट्स को देखिए आप, उसकी सेल्स को देखिए आप, 2500 करोड़ की सेल्स पे भी आप दो सौ सवा दो सौ करोड़ का प्रॉफिट लेके आ रहे थे। आज आप 3000 करोड़ से ऊपर की सेल्स करके भी एक अच्छा प्रॉफिट नहीं दे पा रहे हैं, तो ये थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है जो हमें बिल्कुल कंसर्न में रखना चाहिए, ध्यान में रखना चाहिए और इसके ऊपर ध्यान दिया भी जाना चाहिए कि कंपनी ग्रोथ नहीं कर पा रही है। इसके वेरियस रीजंस हो सकते हैं, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, लेकिन ये चीज है वो रियलिटी है। बात करें शेयर होल्डिंग पैटर्न पे, अब शेयर होल्डिंग एक तरीके से आपको कंफ्यूज कर देगी। प्रमोटर्स ने यहाँ पे over a period of time लगभग 1% होल्डिंग बेची है पिछले कई सालों में, एफ I I को अगर आप देखेंगे तो उनका कॉन्फिडेंस लगातार बढ़ते जा रहा है, वो अपनी होल्डिंग को इंक्रीज करते जा रहे हैं। डी I Is यहाँ से लगातार निकलते जा रहे हैं। साथ में यहाँ पे हमारे प्यारे विजय केडिया सर जो हैं वो पब्लिक शेयर होल्डर हैं, वो इसमें लगातार होल्डिंग बढ़ाते जा रहे हैं। आशीष कचोलिया साहब जो वो लगातार होल्डिंग बेचते जा रहे हैं। अब आप कैसे डिसीजन करेंगे? बहुत से लोग कहते हैं कि वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम देखो, डिलीवरी परसेंटेज देखो। मैं उनसे एक ही बात कहना चाहता हूं, इनको देख के कुछ नहीं होने वाला है भैया, कंफ्यूजन की दुकान बन के रह जाओगे। एक ने लिया है, एक ने बेचा है। आशीष कचोलिया ले रहे हैं, आशीष कचोलिया बेच रहे हैं, विजय केडिया ले रहे हैं। दोनों में से आप किसको कहोगे कि तुम्हें इन्वेस्टिंग नहीं आती? सबकी अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है यार। हम लोग इनको फॉलो कर लेते हैं कि नहीं इसने लिया है तो चलो मैं भी लेता हूं, इसने बेचा है तो मैं भी बेचता हूं। आप किसी को भी फॉलो कर लो, वो बंदा आपको अपनी रिक्वायरमेंट नहीं बता रहा। हो सकता है जिसने लिया है उसने इस पर्पज से लिया होगा, इसे 10 साल रखना है। हो सकता है जिसने बेचा है उसने इसलिए बेचा है कि उसे पैसे की जरूरत है, कोई अच्छी अपॉर्चुनिटी दिख रही है। दोनों का अपनी अपनी रिक्वायरमेंट है। हम किसी को भी ये नहीं कह सकते कि म्यूचुअल फंड वाले मूर्ख है क्या। इस पे मैंने एक वीडियो भी डाला है कि म्यूचुअल फंड वाले मूर्ख नहीं है, ना ना म्यूचुअल फंड वाले मूर्ख होते हैं, ना उनको बेच, ना कोई बेचने वाले मूर्ख होते हैं। हमेशा एक रिटेलर होता है वो मूर्ख बन जाता है, उसका रीजन होता है कि वो उनको ब्लाइंडली फॉलो करता है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। शेयर होल्डिंग भी हमें कुछ खास इंडिकेशंस नहीं दे रही। फिलहाल बात करते हैं चार्ट पे। चार्ट पे आते हैं तो हमें देखिए ये इतना इंडिकेशन मिलता है, ये मंथली चार्ट है कि पहले स्टॉक अभी 75% टूटा, इससे पहले स्टॉक 54% टूटा और उससे पहले भी स्टॉक 75% अपने हाई से टूट चुका है बैक इन 2015 टू 17 के पीरियड में, 16 के पीरियड में वहां पे टूट चुका है, फिर रिकवरी करी और फिर जबरदस्त रिटर्न्स इसने अपने इन्वेस्टर्स को बना के दिए। राइट नाउ अगर सिचुएशंस को देखा जाए तो यहां पर आप देखेंगे ये मंथली चार्ट है, हम ड्राइंग को यहाँ पे हाइड करते और देखिए इसको ध्यान से, मंथली चार्ट पे ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है, लगभग 550 के आसपास का एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। और यहाँ पे नीचे एक लॉन्ग टर्म का सपोर्ट बना हुआ है, 270 से 300 रुपए की एक रेंज है, वो एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। पिछले कई महीनों से अगर आप देखना चाहें तो स्टॉक जो है यही इसी रेंज के आसपास टाइम पास करता हुआ नजर आ रहा, कोई भी पिक्चर क्लियर नहीं मिल रही है। और स्पेशली पिछले तीन महीने से आपको एक और पिक्चर क्लियर होगी, this is three month data. आप ध्यान से देखिए इस कैंडल का हाई और लो, इसके अंदर ही जो है वो स्टॉक फंसा हुआ है, पिछले दो महीने से इसके अंदर ही फंसा हुआ है। ये मार्च मंथ का लो है, मार्च मंथ के कैंडल के अंदर ही जो है वो स्टॉक फंसा हुआ है। तो अब क्या किया जाए कि आज की डेट में क्या हो सकता है, सबसे पहले कन्वर्ट करेंगे वीकली चार्ट पे। वीकली चार्ट को जरा ध्यान से समझने की कोशिश करिए। लुक एट दिस, ये वीकली चार्ट है, हमें इतना पता चल गया अभी का ट्रेंड क्या है। मंथली चार्ट पे तो हमने देखा ही, वीकली भी अगर देखना चाहें तो देखिए ये एक डाउन ट्रेंड में आया और फिर साइडवेज हो गया है इस ट्रेंड के आसपास। अब ये साइडवेज होने के बाद हमें इतना आइडिया लग जाना चाहिए, यहां से नीचे जाता है, मतलब इस लेवल से नीचे जाता है, ये लेवल है लगभग 350 के आसपास। 350 के नीचे जाने पे स्टॉक में और ज्यादा प्रेशर देखने को मिल सकता है, हमें पता चल रहा है। अब कंपनी के रिजल्ट से अगर मार्केट को बहुत ज्यादा निराशा होती तो आज बहुत बड़ी फॉल होती, वो डेली चार्ट पे देखेंगे वो नहीं है, यानी मार्केट ऑलरेडी एक्सपेक्ट करके चल रहा था यही रिजल्ट आने, और हमें बहुत अच्छी अपसाइड चाहिए तो लगभग हमें 450 के ऊपर जो है ना साढ़े चार सौ, चार सौ साठ की एक रेंज है, चार सौ पचास, चार सौ साठ की एक रेंज है। यहाँ पर इस रेंज के ऊपर स्टॉक को निकलना होगा। नीचे में साढ़े तीन सौ के नीचे जाता है तो और प्रेशर आ सकता है। इसके ऊपर तेजी है, इसके ऊपर मंदी है। ये साफ ये चार्ट हमें बोल के बता रहा है। डेली चार्ट देखते हैं क्या बोल रहा है। डेली चार्ट पे भी आइडिया लेते हैं आज की डेट में क्या हो सकता है। Look at this, this is daily chart. Daily chart को भी आप देखेंगे तो ये कंप्लीटली अप ट्रेंड में था। यहाँ से जो है इसका एक ट्रेंड जो है वो खराब होना शुरू हो गया। ये हमें दिख रहा होगा, यहीं पर हमें इंडिकेशंस आ गए थे कि ट्रेंड खराब होना शुरू हो गया है, अब कुछ भी हो सकता है। और आज अगर मार्केट को निराशा होती इसके रिजल्ट से तो कैंडल यहाँ पे ये नहीं बनी होती, ये सीधा आज ही बहुत बड़ी फॉल दिखा देता। मार्केट को पता था ऐसा होने वाला है। अब मानिए जो मार्च अप्रैल के सॉरी मार्च के बाद में अब जो अप्रैल मई और जून है, इस क्वार्टर में अगर उसकी सेल्स अच्छी नहीं हो रही, मार्केट आपको जल्दी ही ये लेवल टूटता हुआ दिख जाएगा। अगर सेल्स अच्छी नहीं हो रही है, जल्दी ये लेवल टूटते हुए नजर आएंगे। ये हमने डाटा ले लिए, समझ लिया चीज़ों को क्या हो रहा है। सेल्स अच्छी हो रही है तो जल्दी आप 450-60 के ऊपर आके ट्रेड करते हुए नजर आ सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। जब तक रिजल्ट आएंगे उससे पहले काफ़ी हद तक हम लोग कुछ चीज़ें जो है वो पता कर सकते हैं चार्ट पर ही। बात करते हैं आज की डेट में किया क्या जाए, तो वीकली चार्ट हमारे सामने चल रहा है। आइए ध्यान से समझते हैं इसको। ये देखिए यहाँ पर, अब इसको समझ के देखिए कि आज की डेट में कोई इसमें ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, यानी कि मैं नीचे से इन्वेस्टेड हूँ, ऑलरेडी नीचे से इन्वेस्टेड है, वो अभी क्या कर रहे हैं, देखो हमने 50% बेच दिया है और वो 50% इसीलिए बेचते हैं कि स्मॉल कैप कंपनी है, कभी कुछ भी हो सकता है, कॉस्ट कम कर लें, तो हमारी कॉस्ट काफ़ी कम है, तो हम तो मैं तो इसे एज इट इज़ अभी होल्ड कर रहा हूँ। 300 के नीचे आएगा तो देखूंगा कि और लेना है या फिर इसको नहीं लेना, जितना बचा है उतना भी निकाल दे, वो उसके बाद डिसीजन होगा, अभी कोई डिसीजन नहीं है। मेरा तो एज इट इज़ होल्ड है। बात करते हैं कि कोई यहाँ से लेके बैठा है, या मानो मैं यहाँ से लेके बैठा होता अभी तक इस स्टॉक को, तो मैं क्या करता, मुझे ये देखना होता कि कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं। तो फंडामेंटल्स थोड़े एक्सपेंसिव है, थोड़े से अजीब है, लेकिन वैसे देखा जाए तो यूनिक बिजनेस है, ओके है। टेक्निकल कैसे हैं, टेक्निकल अभी overall long period of time में देखें तो साइडवेज है, जो आपको और मुझे यहाँ पे नजर आ रहा है, overall long period of time sideways है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर सकता अगर मैंने ऊपर से ले रखा है तो, सिवाय एक चीज़ के, that is accumulate in parts. मैं एक ही काम कर सकता हूँ, एक्यूमुलेट इन पार्ट्स। अगर मेरे पास और पैसे हैं, मैं और पैसे लगाना चाहता हूं इस कंपनी में, तो मैं पार्ट्स में एक्यूमुलेट कर सकता हूं। इसके अलावा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। अगर ऊपर से ले रखा है तो कॉस्ट रिवाइज हो जाएगी और फिर उसके बाद हम कुछ साल तक इसको एक्यूमुलेट कर सकते हैं, कुछ महीनों तक एक्यूमुलेट कर सकते हैं, और कोई ऑप्शन नहीं बचता है। कंपनी खराब नहीं है, बुरे दौर से गुजर रही है, अच्छा दौर कब आएगा हमें नहीं पता। अब हम और पैसा नहीं लगाना चाहते क्योंकि बुरे दौर से गुजर रही है, यानी कि हम चाहते हैं कि कंपनी में फ्रेश इन्वेस्टमेंट करें और अच्छा दौर हो तभी करें। तो उसके लिए हमें रुपीज़ फोर फिफ्टी, फोर सिक्सटी की रेंज कटने का वेट करना चाहिए। उसके ऊपर आता है तब हमें क्लियर इंडिकेशन होगा कि ट्रेंड बुलिश हुआ है, कंपनी वापस सही जा रही है, डायरेक्शन सही है। उसके बाद हमारे पास रुपीज़ थ्री नाइन्टी, रुपीज़ थ्री नाइन्टी का क्या होगा, सपोर्ट होगा। अगर हम फ्रेश वहां पर करना चाहते हैं तो, तो वो होगा। अभी हमारे पास क्या कोई ऐसा इंडिकेशन है कि ट्रेंड बुलिश है, कुछ ऐसा है? नहीं है। तो अगर अभी कोई फ्रेश ले रहा है तो उसके पास एक ही ऑप्शन बैठता है, एक्यूमुलेट कर सकता है। क्या करना चाहिए? मेरा आंसर है, अगर आप बहुत सेफ प्लेयर हो तो मेरे हिसाब से तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप रिस्क रिस्की प्लेयर हो, आप तैयार हो कि चलो मैं एक डिफाइंड अमाउंट है उसका रिस्क लेने को तैयार हूं, तो वही इसमें एक्यूमुलेट कर रहे होंगे। सेफ प्लेयर मेरे हिसाब से यहाँ पे एक्यूमुलेट नहीं कर रहे होंगे, जहां तक मेरा अनुमान है। क्या यहाँ पर फिलहाल कोई स्विंग ट्रेड दिख रही है? Answer is no. क्या यहाँ पे कोई स्विंग ट्रेड है? Answer is no. कोई भी स्विंग ट्रेड यहाँ पे नजर नहीं आ रही जो कि आपको कॉन्फिडेंस दे दे और स्विंग का अपॉर्चुनिटी दिखा दे, नहीं। चांसेस हाई है कि स्टॉक कभी भी साढ़े तीन सौ को तोड़ के इवन तीन सौ भी आ सकता है, इस बात के भी चांसेस हाई हैं, इससे हम डिनाई नहीं कर सकते। तो सिंपली बात यह है कि अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है नीचे से तो मैं तो देखो इसको होल्ड कर रहा हूँ। रीजन बड़ा सिंपल है, मेरी कॉस्ट ही डेढ़ सौ रुपए की होगी तो मुझे दिक्कत क्या है, मैं तो वेट कर रहा हूँ नीचे आएगा तो देख लेंगे, कोई मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं तो होल्ड कर रहा हूँ। मेरी मेंटेलिटी अलग है। किसी की मेंटेलिटी ये है कि नहीं अभी पैसा लगा, अभी पैसा मेरा ऊपर से फंसा हुआ है, मैं यहाँ पे और ले सकता हूँ क्या, तो सिंपल ऑप्शन है भैया, अभी इंडिकेशन नहीं है कि बुलिश होगा तो लेने लेते हो तो एक्यूमुलेट इन पार्ट्स और रिस्की अमाउंट। किसी की ये एक्सपेक्टेशन है कि मैं अभी फ्रेश पैसा लगाना चाहता हूं और मैं चाहता हूं कि ट्रेंड बुलिश हो तभी लगाऊं, तो भैया 450-60 के ऊपर अपने एडवाइजर से बात करो, अभी नहीं है। किसी की एक्सपेक्टेशन है कि मैं फ्रेश लगाना चाहता हूं लेकिन अभी भी लेने को तैयार हूं इस वैल्यूएशन पे, 450-60 का वेट नहीं होगा, तो क्या एक बार में ले लूं? आंसर इज नो, नहीं लिया जा सकता। एक्यूमुलेट इन पार्ट्स बनता है as per this chart, ask your advisor, वो आपको ज्यादा गाइड करेगा। किसी की एक्सपेक्टेशन ये है कि हम स्विंग ट्रेडिंग अभी करना चाहते हैं, क्या इस स्टॉक में स्विंग ट्रेडिंग है चार्ट पे? भाई मेरे हिसाब से तो नहीं है, बाकी आस्क योर एडवाइजर, वो आपको ज्यादा बेटर गाइड कर सकता है। तो एक क्लियर पिक्चर जो है वो Vaibhav Global के ऊपर हमने एनालाइज करी, समझी। अब एक चीज और समझने की कोशिश करिए, स्टॉक में यहाँ पे मंथली चार्ट पे चलते हैं। ऐसा पहली बार नहीं है कि स्टॉक 75% अपने हाई से टूटा है, ये टूटा है, पहले भी टूटा है। अगर आप पीछे जाएंगे यहाँ पर देखेंगे तो ये भी अपने हाई से इसी तरीके से देखेंगे 74-75% टूटा। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद देखिए 2 3 4 साल का वेट जिसने किया उसने एक अच्छा रिटर्न बनाया, लेकिन वही कर सकता है जिसका रिस्क मैनेज हो गया। रिस्क मैनेजमेंट का क्या अर्थ हुआ, जैसे मान लीजिए किसी ने स्टॉक को लिया पचास रुपए पे, 50 का स्टॉक लगभग अस्सी रुपये हो गया, समझ के देखिए 50-60% गेन आ रहा था, उसने आधी क्वांटिटी बुक कर ली तो उसकी कॉस्ट हो गई लगभग बीस रुपए के आसपास की, उसे फर्क नहीं पड़ेगा अब स्टॉक नीचे आए ऊपर आए, वो राइड कर सकता है। तो हमने राइड कर लिया और एक अच्छा प्रॉफिट जो है वो जनरेट किया, बढ़िया तरीके से मजे किए, पूरा ट्रेंड राइड किया। अब आज की डेट में अगर बात करें यहाँ पर तो हम 75% टूटे हुए हैं। हमारा विजन क्या है, क्या हम 2-3 साल यहाँ बैठना चाहते हैं? यहाँ पर क्या 2-3 साल बुलिश होने के इंडिकेशंस हैं? आज की डेट में तो नहीं है, जो बुलिश था उसका मोमेंटम खत्म हो चुका, नया बुलिश मोमेंटम 450-60 के ऊपर है तब देखा जाए बुलिश मोमेंटम वालों के लिए, वरना नहीं। तो अभी सॉल्यूशन खाली उनके काम का हुआ, यानी उनके काम का स्टॉक हुआ जो इसे एक्यूमुलेट करके 2-3 साल बैठने को तैयार है, रिस्क टेकर है, उनके काम का है। क्या सेफ प्लेयर के काम का है? Answer is no, clear no. ये सिंपल बात आपको समझ आई होगी और मैंने कोशिश करी है छोटे शब्दों में अपनी बात को कंप्लीट कर पाऊं। I hope Vaibhav Global के ऊपर डाटा क्लियर हुआ है। किसी टाइप का कोई क्वेश्चन रहा हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और आपको हमारे और किसी स्टॉक से रिगार्डिंग किसी चीज़ को पूछना हो तो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। ये एनालिसिस सीखने के लिए आप वेब एनालिसिस में आइए, वेब एनालिसिस ट्रेनिंग प्रोग्राम है, एक समय में एक इंसान मेरे साथ सीखता है, उसके लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में वेब एनालिसिस की डिटेल मिलेगी या फिर इस नंबर पर संपर्क करके Whatsapp पे आप डिटेल मंगा सकते हैं। वेब एनालिसिस की फीस रहती है 44,000, ये चीज़ का विशेष ध्यान रखिए, may be in your budget, may be out of your budget. साथ में हमारे लिंक से अकाउंट ओपन करके भी कनेक्ट हो सकते हैं ज़ेरोधा एंजल या stocks में।
अब इस नंबर पर संपर्क करके आप डिटेल्स का अपनी भेज सकते हैं। और ये भी ध्यान रखिए, Join Button पर क्लिक करके भी आप हमारे साथ हमारे एक मेंबर बन सकते हैं, डायमंड या STP member, as per your wish. आप Join Button पर क्लिक करेंगे तो डिटेल मिल जाएगी। बाकी अन्य किसी सहायता के लिए, अन्य किसी क्वेश्चन के लिए, हमारी सर्विस के रिगार्डिंग अन्य कोई क्वेश्चन हो तो इस नंबर पर संपर्क करिए। ये क्वेश्चन के लिए संपर्क मत करिएगा कि इस स्टॉक में क्या करूं, उसके लिए नंबर नहीं है। हमारे सर्विस के रिगार्डिंग कुछ पूछना है तो इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। अगले वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।